कैल्शियम की कमी क्या है भूल जाओगे, हाथ पैर, घुटने, कमर दर्द जड़ से गायब। दोस्तों, शरीर में कैल्शियम की कमी जोड़ों और घुटनों में होने वाले दर्द को तुरंत ठीक कर देगा यह उपाय। आप सभी जानते ही हैं कि हड्डियों और दांतों को मजबूत करने के लिए भोजन में कैल्शियम युक्त पदार्थों को शामिल करना जरूरी है। कैल्शियम की कमी के कारण हड्डियों में कमजोरी हो जाती है, जिसकी वजह से कमर में, जोड़ों में दर्द होना, घुटनों में दर्द, मांसपेशियों में ऐंठन, नसों में ब्लॉकेज, हार्ट की समस्याएं व नर्वस सिस्टम पर बुरा प्रभाव पड़ता है। नॉर्मली देखा जाए तो बुजुर्ग लोगों के शरीर में कैल्शियम की कमी को अधिक पाई जाती है। बढ़ती उम्र के साथ साथ शरीर में कैल्शियम की मात्रा कम होती जाती है और शरीर का ज्यादातर कैल्शियम हड्डियों में ही होता है। उम्र बढ़ने के साथ साथ हड्डियां पतली और कमजोर हो जाती है, तो ऐसे में शरीर को कैल्शियम की जरूरत पड़ती है। लेकिन आजकल की खराब लाइफस्टाइल की वजह से कम उम्र के लोगों में भी कैल्शियम की कमी देखी जा सकती है। तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप पता कर सकते हो कि शरीर में कैल्शियम की कमी है। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, हड्डियां कमजोर होना ही कैल्शियम की कमी की निशानी नहीं है। इसके अलावा और भी बहुत से लक्षण हमारा शरीर दिखाता है। तो हम इसे कैसे पहचानेंगे कि शरीर में कैल्शियम की कमी है और कैल्शियम की कमी को दूर कैसे करना है, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक जरूर देखिए। चलिए जानते हैं कि अगर शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाए तो शरीर में किस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। दांतों और हड्डियों में दर्द होना। हमारे शरीर का नब्बे फीसदी कैल्शियम दांतों और हड्डियों में जमा होता है। इसकी कमी से दांतों और हड्डियों में दर्द होने लगता है। कैल्शियम की कमी से दोस्तों न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स जैसे कि सिर पर दबाव की वजह से सीजर और सिर दर्द हो सकता है। कैल्शियम की कमी से डिप्रेशन, इंसोमेनिया यानी नींद न आने की समस्या, पर्सनैलिटी में बदलाव और डिमेंशिया भी हो सकता है। दोस्तों, कैल्शियम दिल के काम करने को भी आसान बनाता है और इसकी कमी होने पर हमारे दिल की धड़कन बढ़ सकती है और बेचैनी हो सकती है। कैल्शियम की कमी वाली महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान काफी तेज दर्द हो सकता है, क्योंकि मांसपेशियों के काम करने में भी कैल्शियम अहम भूमिका निभाता है। दोस्तों, शरीर में हीमोग्लोबिन सही मात्रा में होने के बावजूद और पानी की उचित मात्रा लेने के बावजूद भी अगर मांसपेशी में खिंचाव या फिर ऐंठन रहता हो, है ना, तो समझो कि शरीर में कैल्शियम की कमी है। अगर आपके नाखून कमजोर हो रहे हों, आप ही आप टूट रहे हों, तो इसका मतलब है शरीर में कैल्शियम की कमी है। चलिए अब जानते हैं कि शरीर में कैल्शियम की कमी को कैसे पूरा कर सकते हैं। एक मुट्ठी काले चने को आप पानी में भिगोकर रख दीजिए रात भर के लिए। कमजोर हड्डी और मांसपेशियों के दर्द को दूर करने के साथ साथ काले चने में पाया जाने वाला प्रोटीन हमारे शरीर की कमजोरी और थकान को दूर करती है। यहाँ पर दूसरी चीज हम लेंगे बादाम। हमें वो बादाम लेने हैं जिसमें तेल प्रचुर मात्रा में हो, सूखे हुए बादाम को ना लें। मजबूत हड्डियां और तेज दिमाग के साथ साथ बादाम में वो हर तरह के न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो हमारे हार्ट और बॉडी को हेल्दी रखने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो आप यहाँ पर दोस्तों छह बादाम ले लीजिए और इसे काले चने के साथ पानी में भिगो दें। इसके अलावा आपको यहाँ पे चाहिए होगा गुड़।
गुड़ दोस्तों पेट साफ रखने और मजबूत हड्डियों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, इसलिए हमारे बुजुर्ग गुड़ का ही इस्तेमाल किया करते थे और लंबे समय तक उनकी हड्डियां मजबूत होती थीं। हम्म, तो आपको इतनी सी मात्रा में गुड़ लेना है। अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो आप गुड़ का इस्तेमाल मत कीजिए। आप रात भर छोड़ने के बाद देखेंगे कि बादाम और चना जो है वो अच्छे से फूल जाएगी। आपको इन फूले हुए बादाम और चनों का सेवन सुबह खाली पेट करना है। आप बादाम को छील लीजिए और छीलने के बाद बादाम के साथ चने को चबा चबा कर खा लीजिए और साथ में इतनी सी मात्रा में गुड़ भी आपको लेना है। आप अगर सुबह एक्सरसाइज करते हैं, वॉकिंग रनिंग के लिए जाते हैं तो एक्सरसाइज करने के बाद चने, गुड़ और बादाम का सेवन कीजिए और इसे अच्छे से चबा चबा कर खाइएगा। जितने अच्छे से चबा कर खाएंगे ना, उतना ही अच्छा होगा आपके डाइजेशन के लिए, ये आपके शरीर में भी लगेगा। चलिए, इस उपाय को आपको सुबह करना है। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी लोग इस रेमेडी का सेवन कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं है। अब मैं आपको बताता हूं कि रात को आपको क्या करना है। आपको मैं एक Calcium Powder बनाने की रेसिपी बता रहा हूं। आप इसे बनाकर घर पे रख लीजिएगा और रोजाना रात को सोने से पहले दूध के साथ आपको लेना है। इसके लिए खाली बाउल ले लीजिए और इसमें ऐड करना है दोस्तों चार चम्मच भुने हुए तिल। यहाँ पर मैं काले तिल का इस्तेमाल कर रहा हूं, आप चाहें तो सफेद तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तिल में कैल्शियम का भंडार होता है, ये शरीर में कैल्शियम की कमी को बहुत ही तेजी से पूरा करने का काम करता है। तिल के अलावा इसमें लेंगे हम एक चम्मच खसखस यानी कि पॉपी सीड्स। खसखस खाने से दोस्तों हड्डियां मजबूत होती हैं, हाथ पैर में दर्द, कमर में दर्द से ये छुटकारा दिलाता है और साथ ही इसे खाने से नींद बहुत अच्छी आती है। तो जितनी क्वांटिटी बता रहा हूं उतना ही लीजिएगा। यहाँ पर सिर्फ चार चम्मच तिल में आपको एक चम्मच ही खसखस का इस्तेमाल करना है। इसके अलावा हम इसमें ऐड कर देंगे अट्ठारह से बीस बादाम। अब आपको क्या करना है, इन तीनों चीजों को ग्राइंड कर लेना है, इसका पाउडर बना लेना है। इस तरह से पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। चलिए इसका इस्तेमाल करने का तरीका बताता हूँ। एक गिलास गाय का दूध लीजिए, इसे गर्म करने के लिए चढ़ा दीजिए। दूध जब गर्म हो जाए तो लगभग आठ से दस ग्राम की मात्रा में इस पाउडर का दूध में ऐड कर दीजिए। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो एक टीस्पून लेना है और अगर आप बड़ों को दे रहे हैं तो एक टेबल स्पून इस पाउडर का इस्तेमाल करना है। दूध को अच्छे से बॉईल कर लेना है तीन से चार मिनट तक। और मिठास के लिए आप चाहें तो इसमें मिश्री ऐड कर दीजिएगा। अगर आप डायबिटिक हैं तो मिश्री यहाँ पर ऐड नहीं करना है, ना ही चीनी का इस्तेमाल करना है। दूध को छान लीजिए और रात को सोने से पहले इसे पी लीजिए। ऐसा आप लगातार एक से डेढ़ महीने तक ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होता दोस्तों। या फिर आप बीच में गैप देकर कभी भी हाथ पैर में दर्द, जोड़ों में दर्द की समस्या हो तो इस दूध को पीना शुरू कर दीजिएगा। सात दिनों तक लगातार लीजिएगा। जब भी आपको हाथ पैर में दर्द, जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द की शिकायत हो ना, तो इस तरह से दूध को बनाकर सात से आठ दिनों तक लगातार पी लीजिएगा। इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। और कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप इस दूध को लगातार पंद्रह से बीस दिनों तक ज़रूर लीजिएगा। हाथ पैर में दर्द, जोड़ों में दर्द, कमर दर्द से छुटकारा पा सकते हो। तो दोस्तों, आज हमने जाना कैल्शियम की कमी से होने वाले रोगों के बारे में और साथ ही शरीर में कैल्शियम की कमी को कैसे दूर कर सकते हैं इसके बारे में। वीडियो कैसी लगी आप हमें बताइएगा और जाते थे ज़रूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।